निर्देशक राम गोपाल वर्मा की मल्टी स्टारर फिल्म सरकार ध्री के फर्स्ट लूक लॉंच के आयोजन पर फिल्म की पूरी टीम मौजुद थी। इस मौके पर रामू ने एक बड़ा खुलासा किया। रामू से जब पूछा गया कि अमिता बच्चन के साथ क्या उन्होंने कोई ऐसी फिल्म बनाई है जिसे लेकर उन्हें पच्चतावा हो रहा हो। इस सवाल के जवाब ने रामू ने साफ कहा कि बिग बी के साथ सरकार फ्रेंचेजी के अलावा उनके द्वारा बनाई गई हर फिल्म को लेकर उन्हें रिग्रेट है रामू कहते है हाँ मैंने सरकार के अलावा जितनी भी फिल्में अमिता बच्चन के साथ बनाई है उन्हें लेकर मुझे पच्चतावा होता है मैं यहां किसी एक फिल्म का नाम नहीं लूँगा मैं ये बात उन सवी फिल्मों के लिए कह रहा हूँ जो सरकार से कम चली है सरकारी एक ऐसी फ्रैंचाइजी है जो बेहत सफल रही है रामू ने कहा पिछले एक दशक से मैं और मेरे अलवा बहुत से फिल्म मेकर ने अमिता बच्चन को ग्रैंटेड लिया है और हमेशा उन्हें ऐसे किरदार निवाने को दिया है जो बहत कॉंपलेक्स और मुश्किल होते है लोग बीगबी के गुस्से की खासियत को भूल गए थे जिसके लिए उन्हें जाना जाता है मैंने उनके गुस्से के पावर को देखते हुए एंगरी यंग मैन का टैग लाइन दिया है सरकार्थ्री में अमिताप बच्चन सहीत जैकी श्रॉप, रोनित रॉय मनोज बाचपेई, यामी गौतम अमित साद, सुप्रिया पाठक और रोहिनी हटंगडी भी एहम किरदारों में नजर आएंगे सरकार्थ्री सिनेमा घरों में साथ अप्रेल को रिलीज होगी